फ्रेंड्स, तो आज के इस वीडियो में हम Human physiology का जो है important topic excretory system cover करने जा रहे हैं। छोटा सा वीडियो होने वाला है, इसमें पूरा आपका excretory system कवर हो जाएगा। इतना हो जाएगा कि अगर इसमें से कुछ भी क्वेश्चन सीटेट में पूछा जाता है तो आप इजीली उसको सॉल्व कर लेंगे। इसलिए वीडियो पूरा ध्यान से देखना। चाहे, चाहिए तो आप नोट्स बना लो, एक शॉर्ट नोट्स बन जाएगा, क्योंकि वीडियो ऑलरेडी छोटा है तो नोट्स भी बहुत ही छोटा बन जाएगा, तो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को दबा लो और डिस्क्रिप्शन में जाकर जो लिंक है उस पर जरूर क्लिक करें। आप जो है हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़कर वहां पर ये पूरा नोट्स ले सकते हैं। साथ ही साथ जो है मॉक टेस्ट का भी जो है लिंक है, वहां पर जाके सीडीपी का और साइंस का मॉक टेस्ट भी आप वहां पर दे सकते हैं और देखिए कितने मार्क्स बन रहे हैं और जो भी मार्क्स आ रहे हैं कमेंट में जरूर बताइए कि आपके सीडीपी में कितने मार्क्स बन रहे हैं। साथ ही साथ जो है साइंस में आपके कितने मार्क्स हो रहे हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम गंवाए। तो अब देखो यहाँ पर जो excretory system होता है क्या, मतलब हमारी बॉडी में फ्रेंड्स जो भी वेस्ट प्रोडक्ट होता है, हम तो बहुत कुछ खाते हैं लेकिन वो सब खाना हमारे काम का नहीं होता। उसमें से जो काम का होता है वो हमारा बॉडी ले लेता है, हमारा ब्लड हमारे सेल्स में चला जाता है, लेकिन जो काम का नहीं होता है उसको रिमूव करना भी बहुत ज़रूरी होता है। और इसको रिमूव करने के लिए जो अनवांटेड मटेरियल है, जो वेस्ट प्रोडक्ट हमारी बॉडी में बच जाता है, उसको रिमूव करने के लिए जो भी सिस्टम बना हुआ है उसी को हम लोग कहते हैं excretory system. उसी को हम लोग क्या कहते हैं फ्रेंड्स, excretory system. ठीक है, तो देखो यहाँ पर लिखा है the removal और elimination of waste product in the form of solid, liquid और गैस। तो ये जो वेस्ट प्रोडक्ट है वो सॉलिड भी हो सकता है, लिक्विड के फॉर्म में भी हो सकता है, जैसे पसीना वगैरह हो गया, यूरिन वगैरह हो गया, या फिर गैस के भी फॉर्म में हो सकता है, कार्बन डाइऑक्साइड के भी फॉर्म में हो सकता है, right. Of metabolism from the body is called excretion. The major excretory product are carbon dioxide. तो सबसे बड़ा जो excretory system, excretory product है जो नि, निकलना जरूरी होता है बॉडी में से, वो कार्बन डाइऑक्साइड, because ये हार्मफुल होता है। एक्सेस वाटर, ज़्यादा वाटर जो हमारी बॉडी में बनता है वो भी, जो देखो हमारी बॉडी में वाटर भी रिलीज होता है, ठीक है, तो उसका भी निकलना जरूरी है, क्योंकि ज़्यादा वाटर रहेगा तो उससे क्या होगा, सॉल्ट का जो है कंसंट्रेशन कम होगा, उसकी वजह से आप बेहोश हो सकते हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं होना चाहिए बॉडी में, तो उसको भी निकलना जरूरी होता है। फिर nitrogenous compound like ammonia, uric acid, urea etcetera, ये सब नाइट्रोजनस कंपाउंड है, तो इनका भी निकलना क्या होता है, जरूरी होता है। ये मेजर excretory जो है सिस्टम है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट। अब मोड ऑफ एक्सक्रीशन देखते हैं। मोड ऑफ एक्सक्रीशन क्या होता है, मतलब किस तरह से, देखो depending upon the depending upon the nature of excretory product, animal exhibit different process of nitrogenous excretion.
Different animals excrete different nitrogenous compound, सही बात है। आगे देखते हैं ये क्या क्या है। There are mainly three mode of excretion. Excretion के तीन मोड है। तो पहला है अमोनोटेलिज्म, एक्सक्रीट अमोनिया, यही एन एच थ्री रहेगा, एन, अमोनिया का जो है फॉर्मूला है, which is highly toxic and highly soluble in water. तो अमोनिया की अच्छी बात ये होती है कि ये हाईली टॉक्सिक तो होता है लेकिन हाईली सॉल्युबल इन वाटर, वो पानी में बड़ी आसानी से घुल जाता है। और इसलिए example aquatic animal like amoeba, paramecium, sycon, hydra, prawns etcetera, ये सब क्या है अमोनोटेलिज्म के जो है मोड ऑफ एक्सक्रीशन को फॉलो करते हैं। फिर है ureotelism, excrete urea, that is यहाँ पर एन एच थ्री रहेगा और ये यूरिया का फॉर्मूला है पूरा N H C O N H two, which is less toxic than ammonia. Example human, whale, seals, kangaroo, frog, toad etcetera. तो ये हमारे इंसानों के अंदर भी ये सब्सटेंस होता है जो कि लेस टॉक्सिक होता है, लेकिन ये अमोनोटेलिज्म ये हाईली टॉक्सिक होता है, ठीक है। फिर इसके बाद है uricotelism, excrete uric acid, occurs in animal living in dry condition to conserve water, ठीक है। तो जो ड्राई कंडीशन रहते हैं, डेजर्ट वगैरह रहते हैं, जैसे स्नेक हो गया, लिजर्ड हो गया, बर्ड हो गया, इंसेक्ट हो गया, snail etcetera, they follow uricotelism mode of nutrition. तो कितने मोड ऑफ न्यूट्रिशन है फ्रेंड्स, ये इंपॉर्टेंट स्लाइड हो जाता है। तो तीन मोड ऑफ न्यूट्रिशन है हमारे पास, एक अमोनोटेलिज्म जिसमें जो है अमोनिया निकलता है जो कि हाईली टॉक्सिक है, फिर यूरिकोटेली यूरियोटेलिज्म है जो इंसानों में भी होता है, ये सिस्टम ये बनता है, तो इसमें जो है ये लेस टॉक्सिक होता है। और इसके बाद जो है ये यूरिकोटेलिज्म है, ठीक है। ये जो कंजर्व, जो जिन जानवर को, जिन एनिमल्स को पानी की जरूरत होती है, जिनको बचाना जरूरी होता है, उनके अंदर जो है ये यूरिकोटेलिज्म का सिस्टम पाया जाता है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। अब हम लोग बात करेंगे एक्सक्रीशन इन ह्यूमन फ्रेंड्स। तो इंसानों के अंदर एक्सक्रीशन कैसे होता है? तो देखो इंसानों के अंदर जो है excretory system बहुत well defined, well designed excretory system बना हुआ है। तो इसमें जो है सबसे पहले हो जाता है हमारा a pair of kidney, urinary bladder, a pair of ureters और यूरेथ्रा, ठीक है, ये हमारे पास होता है, ठीक है। अब in human beings kidney are main organ of excretion. तो किडनी हमारा जो है फिल्टरिंग का काम करता है। A part of kidney the skin, lungs and liver also helps in excretion. तो ऐसा नहीं कि किडनी तो मेन पार्ट है, लेकिन जैसे मान लो गर्मी में आपको बहुत पसीना हो रहा है, तो पसीना भी क्या हमारा स्किन जो है ये ये जो है वेस्ट प्रोडक्ट, हम पानी जो है एक्स्ट्रा वाटर जो है निकालता है हमारी बॉडी में से, और उसमें से जो है बहुत सारे वेस्ट प्रोडक्ट निकल जाते हैं। लीवर हो गया, लंग्स हो गया, they are what excretory. Lungs से कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है, ठीक है। तो ये हमारा जो है excretory system हो जाता है, राइट। हम लोग जो भी ऑक्सीजन, जो भी गैस लेते हैं उसके साथ ऑक्सीजन भी जाता है, लेकिन ऑक्सीजन क्या का, का काम क्या होता है, वो रिएक्शन कराता है किससे, ग्लूकोज से। तो ग्लूकोज और ऑक्सीजन मिल के बनाते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, और ये वाटर बनाता है और प्लस एनर्जी। तो ये कार्बन डाइऑक्साइड किसी काम का नहीं है, हमारे लिए डेंजरस है, हार्मफुल है, तो इसलिए ये जो है लंग्स के रास्ते फिर से निकल जाता है। तो जो हम लोग एक्सहेल करते हैं ना, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड होता है, तो यही जो है हम करते हैं। और आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। ईच बीन शेप्ड, तो kidney का शेप कैसा होता है? Bean shaped kidney is made up of highly coiled similar units called nephron. तो हाईली कॉइल्ड जो सिमिलर यूनिट्स बने होते हैं वो किस, उसका नाम क्या है फ्रेंड्स? Nephron, राइट। Nephron बहुत ज़्यादा कॉइल्ड होता है, बहुत सारा गोल गोल जो है उसमें स्ट्रक्चर होता है, ताकि अच्छे से जो है जो भी चीज़ें हैं वो वाटर के साथ फिल्टर हो सके। तो ये हमारा nephron काम करता है, राइट। तो each nephron consist of what? तो हर nephron में blood vascular components consisting of glomerules होते हैं। Tubular component comprise of Bowman's capsule, distal convoluted tubules, DCT जिसको हम लोग कहते हैं, एंड कलेक्टिंग डक्ट्स होते हैं। तो ये सब जो है nephron, हर nephron में ये सब होता है ताकि फिल्टरिंग अच्छे से हो सके। जैसे हमारा फिल्टर नहीं होता, आरओ फिल्टर वगैरह, अगर आप ध्यान देखो उसमें बहुत सारे कॉइल स्ट्रक्चर से पानी को गुजारा जाता है, ठीक है, तो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा फिल्टरिंग अच्छे से हो सके। तो ऐसा कॉइल स्ट्रक्चर होता है और उसको हम लोग nephron कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। The process of urine formation, the process of urine formation in kidney involves glomerular filtration, movement of blood and minerals from the glomerulus to Bowman's capsule through filtration slits. The fluid after filtration is called ultrafiltrate. ठीक है, तो क्या होता है, ये ग्लोमेरुल्स जो होते हैं ना, उसमें जो है फिल्ट्रेशन मूवमेंट, जैसे ब्लड हो गया तो ब्लड में से बहुत सारा जो है उसमें से पास होता है, और इसके बाद फिर क्या होता है, जो उसमें यूरिया रहता है फिल्टर हो जाता है। Tubular reabsorption 99% of water filter through glomerules. तो जो भी वाटर फिल्टर हुआ है वो फिर से रीअब्जॉर्ब होता है। क्यों रीअब्जॉर्ब होता है? क्योंकि कुछ सॉल्यूट जैसे विटामिन, ग्लूकोज, वो जो है फिर से उनको एब्जॉर्ब करना पड़ता है कि वो जो है शरीर से बाहर ना निकल जाए, ओके, और फिर से फाइनली वो ब्लड में एंटर कर जाते ताकि हमारा जो काम का चीज़ है वो वेस्ट ना हो। फिर tubular secretion, secretion some ions K plus potassium और ammonia molecule like drugs etcetera from blood get secreted into urine. तो ब्लड में जो भी चीज़ें बनती हैं, जैसे बहुत सारे लोग ड्रग्स लेते हैं तो ड्रग्स में क्या होता है, हमारे खून में मिल जाता है, उसी से हमें नशा होता है, लेकिन उसको रिमूव करना भी तो जरूरी है, तो उसका काम क्या करता है kidney. इसलिए आपने देखा होगा जो लोग ड्रिंक बहुत ज़्यादा करते हैं, बहुत ज़्यादा दारू शराब पीते हैं, उनका kidney पहले खराब होता है, क्योंकि kidney कितना फिल्टर करेगा, अगर आप रोज पी रहे हो तो कितना फिल्टर करेगा, फिल्टर करते करते वो खराब हो जाता है। इसलिए जो है नशा वगैरह बहुत बुरी चीज़ है फ्रेंड्स, ये सब नहीं करना चाहिए, इससे दूर रहो तो ही अच्छा है। हालांकि हमारे नॉलेज के लिए जरूरी है कि वो जो है फिर ब्लड में जब मिल जाता है वो ड्रग्स, तो फिर उसको फिल्टर करता है kidney, और वो कहाँ से यूरिन के थ्रू जो है बाहर निकल जाता है, तब हमें जो है होश आता है।
फिर एंटीडायरेटिक हार्मोन्स एडीएच जिसको कहते हैं, oppose urine formation and helps kidney to excrete concentrated urine and hence conserve water from scarcity. तो यहाँ पर जो है पानी को भी बचाना होता है ताकि बॉडी में बराबर पानी की मात्रा बनी रहे। Formation of concentrated urine is carried out by counter current mechanism, ठीक है, तो काउंटर करंट मैकेनिज्म के थ्रू ये होता है। छोटी छोटी चीजें हैं। इसके बाद है friends, urine is the ultimate excretory product. तो याद रखना है यूरिन क्या है, अल्टीमेट excretory प्रोडक्ट है। It is pale yellow in colour, ठीक है, यूरोक्रोम पिगमेंट याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट सीटेट में आ सकता है। कौन सा कलर का होता है, पेल येलो। और अल्टीमेट excretory प्रोडक्ट क्या है, यूरिन है ह्यूमन बींग्स में। And contains nitrogenous waste product, ठीक है, जिसमें नाइट्रोजन मिला हो, नाइट्रोजन के कंपाउंड्स होते हैं, ठीक है, तो ये चीज हमें याद रखना है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट। अब देखो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज मैं लगा लगा रहा हूँ कि इसमें जो है कुछ एक्स animals हैं और उनके अंदर excretory ऑर्गन कौन कौन से हैं। तो जैसे अगर आप प्रोटोजोआ लाइक अमीबा वगैरह देखोगे तो उसमें जो excretory ऑर्गन का जो नाम है वो प्लाज्मा लेमा है। फिर पोरीफेरा स्पॉन्ज हो गया या फिर कोलेंट्रेट्स हो गया, हाइड्रा वगैरह हो गया, तो उनके अंदर जो excretory ऑर्गन होता है उसका नाम है जनरल बॉडी सरफेस, मतलब बॉडी सरफेस से वो एक्सक्रीट कर देते हैं। फिर अर्थवॉर्म हो गया, केचुआ वगैरह हो गया, एनिलीडा है इसका नाम जो है, तो ये इसमें क्या होता है, नेफ्रीडिया होता है, नेफ्रीडिया नाम का excretory ऑर्गन होता है जहां से सारा excretory का प्रोडक्ट प्रोसेस होता है। फिर आप जो है कॉकरोच वगैरह में देखेंगे, आर्थ्रोपोड्स, तो इसमें जो है क्या होता है, मैल्फिगियन ट्यूब्यूल्स होते हैं जिनके थ्रू ये जो है वेस्ट प्रोडक्ट अपने शरीर से बाहर निकालते हैं। और फिर इसके बाद जो है स्पाइडर है, स्पाइडर में क्या होता है, कोक्सल ग्लैंड होता है जिसके थ्रू ये जो है excretory प्रोडक्ट बाहर निकालता है, ठीक है। तो ये हमें याद रखना है, चार पांच है, ज़्यादा नहीं है। और इसके बाद ये आपका टॉपिक हो जाता है फ्रेंड्स कवर पूरा excretory system. इससे ज़्यादा कुछ है सीटेट के लिए इतना इंपॉर्टेंट, इतना ही मैं इसमें से ही पूछा जाएगा। और हमें एक थोड़ा एक जो है इंट्यूशन डेवलप कर लेना है कि excretory system है क्या, बाकी आंसर आप दो तीन बार करेंगे तो हो जाता है। इसका नोट्स बना लीजिए, आपके लिए इतना ही। और इसके बाद मैं जो है दूसरा वीडियो लेके आ रहा हूँ नर्वस सिस्टम, वो भी जरूर देखो। पूरा Human physiology हो गया तो आपका जो है मस्त एकदम साइंस का पेपर जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं। जितना बता रहा हूँ उतने में से अलग कुछ नहीं आने वाला, पूरा सिलेबस कवर कर रहा हूँ। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और जो है मॉक टेस्ट जरूर दीजिए, सीडीपी का साइंस का भी मॉक टेस्ट मैं डाल रहा हूँ, तो आप जो है प्रॉपर अपडेटेड रहिए, मॉक टेस्ट वगैरह आप देते रहिए, सो that आपका जो है प्रैक्टिस पूरा होता रहे। Thank you so much, take care और पढ़ते रहो।